Welcome back to channel dear student. देखिए, आपको एसएससी जीडी कांस्टेबल का एग्ज़ाम देना है और उम्मीद है कि आप धुआंधार तैयारी कर रहे होंगे, रोज़ प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे होंगे, रोज़ करंट अफेयर पढ़ रहे होंगे, रोज़ जीके पढ़ रहे होंगे और अपने कॉन्फिडेंस को मजबूत कर रहे होंगे। इसी को और इम्प्रूव करने के लिए हम करंट अफेयर का सीरीज़ आपको चला रहे हैं। चौथा वीडियो ध्यान से देखिएगा। आइए देख लेते हैं। और देखिए, अब जो है कि एग्ज़ाम करीब है तो आप इस वीडियो को कुछ इस प्रकार से भी देखिएगा, इस नज़रिए से देखिएगा कि जैसे मान लीजिए कि यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ गया तो आप क्या करेंगे। मान लीजिए कि एग्जाम में यही पूछ लिया कि विश्व धरोहर दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है, तो क्या ये आंसर आपका सही होगा? तो इस नज़रिए से भी आपको देखना है। अगर यहाँ पर आपको इसका आंसर पता था तो कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिखिएगा और सही ऑप्शन जो है 18 अप्रैल है। जय हिंद लिख देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि आपको इसका आंसर पता था। 18 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व धरोहर दिवस। अब देखिए, धरोहर का मतलब हेरिटेज होता है ना, तो वर्ल्ड हेरिटेज डे भी अगर पूछे तो आप समझ लीजिएगा कि विश्व धरोहर दिवस पूछ रहा है, तो जो कि कब मनाया जाता है, 18 अप्रैल को मनाया जाता है। इस बार जो इसका थीम था वो कॉम्प्लेक्स पास्ट डाइवर्स फ्यूचर, ये इसका जो है कि थीम था, मनाया जाता है 18 अप्रैल को। आगे बढ़ लेते हैं। किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी रासकॉसमॉस इसी वर्ष अक्टूबर माह में अपने लूनर 25 मिशन को लॉन्च करने की योजना बना रही है? तो देखिए, यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही है, रूस। नाम से ही रासकॉसमॉस से समझ में आ रहा है कि रूस रास में ज़्यादा अंतर नहीं है, ठीक है। तो देखिए, ऑप्शन नंबर बी होगा रूस का लूनर लैंडिंग मिशन लूनर 25 जो है ये चंद्रमा की सतह के नीचे जमी बर्फ का अध्ययन करेगा। अगला है कि अंग्रेजी भाषा दिवस यानी कि इंग्लिश लैंग्वेज डे इनमें से किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 23 अप्रैल को, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अब देखिए, विलियम शेक्सपियर की जन्म की तिथि और मृत्यु की तिथि दोनों को मनाने के लिए अंग्रेजी भाषा दिवस के रूप में चुना गया, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, डी। प्रियंका मोहिते नेपाल की, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, प्रियंका मोहिते नेपाल की किस चोटी को फतह करने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं? याद रखिएगा, इस क्वेश्चन को अपने खून में उतार लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा माउंट अन्नपूर्णा। क्या होगा? माउंट अन्नपूर्णा। ये जो पर्वत है ना, ये उत्तर मध्य नेपाल के हिमालय में स्थित है। अगला, इटली ने हाल ही में किस देश में पहला मेगा फूड पार्क लॉन्च किया जिसमें खाद्य प्रसंस्करण सुविधाएं शामिल हैं? तो ये है भारत। भारत ने मेगा फूड पार्क लॉन्च किया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में तिरपन किलोग्राम वर्ग भार में निम्न में से किस स्टार पहलवान ने स्वर्ण पदक जीत लिया है? यह क्वेश्चन भी दिमाग के साथ साथ खून में उतारने लायक है, क्योंकि ये बात है स्वर्ण पदक की तो इंपॉर्टेंट है, स्पोर्ट्स से क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर ए होगा विनेश फोगाट। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। अब देखिए विनेश फोगाट जो है ना, इन्होंने फाइनल में ताइपे की मेंग हासिल के खिलाफ छः जीरो है ना, छः जीरो की बढ़त हासिल करने के बाद उसे पूरी तरह से चित्त कर दिया और स्वर्ण पदक अपने नाम कर लिया। गर्व की बात है, तो याद रखेंगे विनेश फोगाट। आगे बढ़ लेते हैं। राष्ट्रीय लोक सेवा दिवस जो है कि लोक दिवस में से किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 21 अप्रैल को, और यह दिन जो है वो लोक सेवकों को समर्पित है। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार ने आवश्यक सेवा रख रखाव अधिनियम लागू किया है? तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी, छत्तीसगढ़। अगला है कि विश्व हास्य दिवस यानी वर्ल्ड लाफ्टर डे में से किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है मई के पहले रविवार को। मई के पहले रविवार को पहली बार मनाया गया था जब ये, तो कब मनाया गया था? 1998 में मुंबई में। और सर विश्व हास्य दिवस मनाने की ज़रूरत क्या है? तो आपको पता ही है कि हंसना जो है वो बहुत ही बड़ा एक्सरसाइज है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस यानी इंटरनेशनल लेबर डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो इसका तो आंसर आपको पता ही होगा, बताइए। जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी सही है, एक मई को मनाया जाता है। और पहली बार ये मनाया गया था एक मई 1923 को मनाया गया था। सोचिए कि तभी से मनाया जा रहा है, बहुत पहले से मनाया जा रहा है ना लेबर डे, पहली बार चेन्नई में मनाया गया था। अगला है कि इनमें से किस देश ने हाल ही में इबोला के बारहवें प्रकोप के अंत की घोषणा की है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कांगो। अच्छा, आपको बता दें कि इबोला वायरस की खोज जो है वो 1976 में हुई थी। कब हुई थी? 1976। नेक्स्ट, इनमें से किस देश के जनसंख्या विशेषज्ञों का कहना है कि भारत जल्द ही दुनिया की सर्वाधिक आबादी वाला देश बन सकता है? अब इस क्वेश्चन को याद करने के लिए सिंपल सी ट्रिक है कि भैया जो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाला देश है, जब सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश है तो वहीं पर तो जनसंख्या विशेषज्ञ भी होंगे। तो कौन है? ऑप्शन नंबर ए होगा, यानी कि चीन। अब चीन के जो जन जनसंख्या विशेषज्ञ हैं उन्होंने अनुमान लगाया है कि भारत अगर इसी तरह से प्रगति पर रहा, इसी तरह से बच्चे पैदा करते रहा, तो आने वाले साल 2027 तक, साल 2027 तक हम अपने देश यानी चीन वाले बोले कि चीन को भी ये पछाड़ करके आगे निकल जाएगा, यानी दुनिया की सबसे ज़्यादा जनसंख्या भारत में हो जाएगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारत और किस देश की नौसेना ने हाल ही में दक्षिण अरब सागर में पैसेज एक्सरसाइज, पैसेज एक्सरसाइज का आयोजन किया? देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए चीन, सॉरी ऑप्शन नंबर डी इंडोनेशिया ना, ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए इस अभ्यास का मुख्य उद्देश्य दोनों अनुकूल नौसेनाओं के मध्य पारस्परिक सहयोग और समझ में सुधार लाने के लिए कौन सा एक्सरसाइज किया गया? पैसेज एक्सरसाइज किया गया। किसके किसके बीच में? भारत और इंडोनेशिया के बीच में। याद रखेंगे, एक्सरसाइज से क्वेश्चन पूछता है। निम्न में से किस देश ने बिटकॉइन को आ, कानूनी मान्यता देने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है अल सल्वाडोर। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से किस अंतर्राष्ट्रीय बॉक्सर एवं 1998 एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक विजेता का निधन हो गया? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी यानी डिंको सिंह। अब देखिए डिंको सिंह ने 1998 में गोल्ड जीता था और 1998 में ही अर्जुन पुरस्कार जीता था और सन 2013 में पद्मश्री जीता था और इनका निधन हो गया। निम्न में से किस राज्य सरकार ने जहां वोट वहां वैक्सीनेशन अभियान की शुरुआत की? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जहां वोट वहां वैक्सीनेशन। तो यहां पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा डियर स्टूडेंट? सी यानी कि दिल्ली। दिल्ली की कौन सी सरकार? अरविंद केजरीवाल। अगला है कि विश्व बैंक ने भारत की अर्थव्यवस्था को 2022 में कितने प्रतिशत की दर से बढ़ने का अनुमान लगाया है? विश्व बैंक ने भारत की अर्थव्यवस्था को कितने प्रतिशत? तो यहाँ पर हो जाएगा सात दशमलव पाँच यानी सेवन पॉइंट फाइव प्रतिशत। ठीक है, बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बताइएगा क्या इसमें सही हो जाएगा। विश्व पर्यावरण दिवस यानी कि वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है पाँच जून को। ठीक है, विश्व पर्यावरण दिवस। अगर इसकी डिटेल वीडियो चाहिए कि क्यों मनाया जाता है, क्या थीम था, क्या सारी चीज़ें थी, तो आप हमारे सेकंड चैनल पर जुड़ सकते हैं जिसका नाम है Sudheer Pandey व्लॉग। वहाँ पर जाइएगा, पर्यावरण या इन्वायरमेंट या पर्यावरण दिवस बाय Sudheer Pandey आप सर्च करेंगे तो वो ओपन हो जाएगा। उसमें हमने डिटेल में बना बताया है पूरा पौधे वगैरह को दिखा करके। ठीक है, तो आप जा सकते हैं विश्व पर्यावरण दिवस के लिए सेकेंड चैनल पर जिसका नाम है Sudheer Pandey व्लॉग। अच्छा आइए अगला क्वेश्चन है कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई ने किस क्रिकेटर पर लगे आजीवन प्रतिबंध को हटा दिया है? तो ये हैं ऑप्शन नंबर डी अंकित। अंकित के ऊपर जो लगा हुआ था आजीवन प्रतिबंध उसको हटा दिया गया है। हाल ही में किस भारतीय महिला पहलवान ने पोलैंड ओपन में तिरपन किलो वर्ग भार में स्वर्ण पदक जीत लिया है? तो ये कौन सा है? विनेश फोगाट। देखिए एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला भारतीय, जो कि पहली महिला भारतीय पहलवान बन गई हैं विनेश फोगाट, याद रखेंगे। भारतीय मूल की किस अमेरिकी नागरिक को माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने अपना नया चेयरमैन नियुक्त किया है?
बताइए। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी है सत्या नडेला। देखिए सत्या नडेला का जन्म भारत के हैदराबाद में 1967 में हुआ था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर किस ऐप को लॉन्च किया? बताइए। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा इसको, है ना। तो क्या हो जाएगा? Option number B M yoga app. अगला कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री उद्यमी योजना शुरू की है? देखिए योजना वगैरह से क्वेश्चन जरूर पूछते हैं तो याद रखिएगा, इसलिए हमने इसको शामिल किया है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी, बिहार। अगला कि विश्व शरणार्थी दिवस यानी वर्ल्ड रिफ्यूजी डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 20 जून को, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। लास्ट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट कि हाल ही में किस अफ्रीकी देश ने एक हज़ार अंठानवे कैरेट के दुनिया के तीसरे सबसे बड़े डायमंड की खोज की है? तो ये है बोत्सवाना, ऑप्शन नंबर बी। तो आज के लिए इतने करंट अफेयर के क्वेश्चन। बाकी चीज़ों के लिए आप टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं, जहां पर हम डेली क्वेश्चंस वगैरह भेज रहे हैं। आप देख सकते हैं कि इतने बच्चे यहां पर देखते हैं और सही आंसर तक जाते हैं, प्रैक्टिस करते हैं। तो बिल्कुल फ्री ये होता है। The Sudheer Pandey search करके टेलीग्राम पर जुड़ जाइएगा। साथ ही साथ इस चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कोई भी आपकी राय हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम आपके कमेंट का जवाब देते रहते हैं। मिलेंगे फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।